Hello friends, welcome to E education channel. Friends, आज जो हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने जा रहे हैं, इस नोटिफिकेशन में मल्टी प्रोफाइल वैकेंसी है। जैसा कि आप देख सकते हैं, पांच प्रोफाइल इसमें दिया गया है। Junior Engineer (Trainee) के तौर पे रखा जाएगा, ये परमानेंट जॉब होगी और इसमें वेरियस स्ट्रीम है। It's not like कि एक ही स्ट्रीम की वैकेंसी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो हम देखेंगे कितनी लाइक स्ट्रीम की वैकेंसी है Junior Engineer के लिए। बाकी assistant Accountant की वैकेंसी है, Chemist की है एंड लैब असिस्टेंट की है। ये पांच प्रोफाइल है। इसके अलावा भी बहुत सारी वैकेंसी अभी अवेलेबल है दूसरे ऑर्गेनाइजेशन में। आप प्लेलिस्ट में जाके चेक करेंगे तो बहुत सारी अभी जो है ओपन है, जहाँ कि आप अप्लाई कर सकते हैं। मेडिकल के लिए या कोई भी graduate holder, twelfth class pass candidate या आईटीआई होल्डर, बहुत सारी वैकेंसी आईटीआई के लिए खासकर बहुत सारी वैकेंसी अभी अवेलेबल है, आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। डायरेक्ट जॉब, परमानेंट जॉब की बात मैं कर रहा हूँ आईटीआई वाले के लिए। बाकी अदर इंजीनियर्स के लिए, Accountant के लिए, मेडिकल स्टूडेंट के लिए, सबके लिए वैकेंसी अवेलेबल है। तो अभी हम इस नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करेंगे और ये नोटिफिकेशन जो है UPRVUNL के द्वारा रिलीज किया गया है। ये परमानेंट जॉब है और इसमें सैलरी जो है सभी प्रोफाइल के लिए अलग-अलग है। Forty four thousand nine hundred rupees salary है और बाकी अदर के लिए भी अलग-अलग सैलरी होगा, वो हम डिस्कस करेंगे। Examination pattern and topic wise syllabus दिया गया है, वो हम कवर करेंगे। Application fee and lots of other thing हम इसमें डिस्कस करेंगे। सो स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप ई education चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन जरूर प्रेस कर लें ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन अपडेट आपको मिलता रहे रेगुलर बेसिस पे, राइट। और, अ, जो है उससे रिलेटेड रीडिंग मटेरियल भी आपको मिलता रहेगा, राइट। So let's start. यहाँ पे देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड में ये वैकेंसी रिलीज किया गया है। अदर स्टेट के कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, राइट। अ, इसमें जो है यहाँ पे देखिए जो वैकेंसी है Junior Engineer (Trainee) की वैकेंसी, जिसमें कि मैकेनिकल के लिए 33 वैकेंसी है, जिसका bifurcation as per the reservation यहाँ पे मेंशन किया गया है। 18 जनरल के लिए, ओबीसी के लिए 7, एससी के लिए 4, एसटी के लिए 1, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए 3 एंड डिसेबल के लिए 1 और एक्स सर्विसमैन जो कि भूतपूर्व सैनिक रहे हैं उनके लिए 2 वैकेंसी, स्वतंत्रता, स्वतंत्रता सेनानी के जो भी डिपेंडेंट हैं उनकी एक वैकेंसी। उसी तरह जो है इलेक्ट्रिकल के लिए 29 vacancy, electronics and control and instrumentation के लिए 16 वैकेंसी, कंप्यूटर साइंस के लिए 4 वैकेंसी। इसका बाइफर्केशन यहाँ पे मेंशन किया गया है, राइट। उसके बाद जो है assistant Accountant के लिए 21 वैकेंसी, जिसका ब्रेकअप दिया है एज पर the reservation यहाँ पे, राइट। अ, उसके बाद Chemist के लिए 14 वैकेंसी है, लैब असिस्टेंट के लिए 17 वैकेंसी है, राइट फ्रेंड्स। सो अब अगर आप चाहते हो कभी आप स्किप करोगे वीडियो तो प्लीज़ आप कर सकते हैं स्किप वीडियो, बट अगर आपके पास 2 मिनट टाइम है तो आप पूरा Syllabus देख लीजिए and examination pattern, application fee भी। 2 मिनट लगेगा, ज़्यादा नहीं, बस हम इसको, आ, लाइक आगे बढ़ते हैं इसमें।
प्लीज़ अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो एक लाइक कर सकते हैं आप। यहाँ पे क्लियरली मेंशन है फ्रेंड कि उत्तर प्रदेश के जो नागरिक हैं उन्हीं को रिजर्वेशन सिर्फ मिलेगा, बाकी अदर स्टेट के कैंडिडेट को रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। जो लाइक जनरल कैंडिडेट के लिए जो वैकेंसी है उसी में आपको जो है Recruitment मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए सैलरी स्ट्रक्चर जो है इंजीनियर्स के लिए जो है salary structure forty four thousand nine hundred rupees plus other allowances आपको मिलेंगे। तो मतलब अगर आप ग्रॉस सैलरी की बात करते हैं एवरी मंथ तो अराउंड 56 के आसपास जो है स्टार्टिंग जो है मिलेगा इंजीनियर्स के लिए। Twenty nine eight hundred plus other allowances accountant के लिए, थर्टी सिक्स एट हंड्रेड जो है Chemist के लिए प्लस अदर अलाउंसेस, सत्ताईस हज़ार दो सौ जो है plus other allowances chemist lab lab assistant के लिए। तो ये सैलरी स्ट्रक्चर है फ्रेंड्स, ये परमानेंट जॉब है। अब हम इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखेंगे। जस्ट आपको आप प्लीज़ शेयर कर दें इस वीडियो को, राइट, ताकि आपके फ्रेंड्स को भी पता चल सके। यहाँ पे देखिए Junior Engineer, जिसमें कि सभी तरह के जो है इंजीनियर्स हैं, चार पांच स्ट्रीम का यहाँ पे मेंशन किया गया है। सबसे पहले इसमें क्या है, हिंदी आपको जानना ज़रूरी है। अगर आपको आपने लाइक टेंथ में हिंदी नहीं पढ़ा है तो आ, आगे भी आपने जहाँ तक पढ़ाई करी है उसमें कहीं भी आपने हिंदी नहीं पढ़ा, तो आप ऐसा सोच रहे हैं कि आप अप्लाई नहीं कर सकते, बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे एक ऐसा कैंडिडेट था, पूरा हिंदी में एक कमेंट आया था पूरा हिंदी में, तो उसमें लिखा था कि हिंदी बहुत अच्छी थी, उस लिखा भी था कमेंट में, तो हिंदी पूरा एकदम हिंदी में लिखा था, तो मतलब पता चल रहा था कि हिंदी बंदे को आता है, बट उसमें जो है उन उन्होंने कभी जो है पढ़ाई नहीं की, लाइक एज ए सब्जेक्ट, कभी उनके जो भी एकेडमिक क्वालिफिकेशन उसमें कहीं भी हिंदी सब्जेक्ट नहीं था। बट वो पूछ रहे थे क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ, क्योंकि वहाँ पे देवनागरी स्क्रिप्ट जो है वो मेंशन था कि it's compulsory, but आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, जब आप ज्वाइनिंग करते हो उसके थ्री ईयर के अंदर आपको जो है हिंदी सब्जेक्ट एक पास करना होता है, जो लाइक रिक्रूटमेंट बोर्ड करवाती है, राइट। तो आप कहीं भी अगर वहाँ पे ऐसा रहता है देवनागरी लिपि हिंदी आनी चाहिए या हाई स्कूल में आपने पास किया हो, तो उसमें जो है within three year after joining जो है आपको एक कोर्स करवाया जाता है, आपको एक सब्जेक्ट पढ़ाए पढ़ना होता है and you have to qualify that subject, then फिर आप कंटिन्यू कर सकते हो। तो इसलिए आपको ये वरी होने की बात नहीं है। अब इसमें कोई भी diploma holder, right, BTech holder नहीं, डिप्लोमा होल्डर इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, रिस्पेक्टिव स्ट्रीम में। डिस्टेंस वाले डिप्लोमा कंसिडर नहीं किए जाएंगे। Assistant Accountant जो है इसमें डिग्री इन कॉमर्स, कॉमर्स से जिन्होंने डिग्री की है लाइक, तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, राइट। किसी भी स्टेट से कैंडिडेट हो अप्लाई कर सकते हैं। Chemist के लिए MSc degree in chemistry from MSc मांगा है, मास्टर डिग्री बाय जो है in law in UP from और फ्रॉम एनी अदर यूनिवर्सिटी, किसी भी स्टेट से इसमें कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है Chemist के लिए भी। लैब असिस्टेंट की जहां तक बात है, intermediate exam passed with the chemistry, अगर आपने केमिस्ट्री से इंटरमीडिएट पास किया है, लाइक फीस केमिस्ट्री मैथ होता है, फीस केमिस्ट्री बायोलॉजी होता है, तो उस दोनों में से कोई भी कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकता है। फ्रॉम यूपी बोर्ड बोर्ड एग्जामिनेशन और इक्विवेलेंट और graduate degree with chemistry subject. अगर आपने लाइक ऑनर्स किया है, ग्रेजुएशन किया है केमिस्ट्री से, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, किसी अदर स्टेट से भी अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात करें तो 18 से 40 एज दिया गया है इंजीनियर्स के लिए, same for accountant, same for assistant, like इसमें 18 नहीं 21 किया गया है Accountant के लिए 21 से 40 और uh, रसायन के लिए जो है Chemist के लिए 21 से चालीस और लैब असिस्टेंट के लिए 18 से 40, ये है एज। लाइक एंड अदर जो है इसमें अगर आप बात करें एज रिलैक्सेशन की तो एस सी एस टी को फाइव ईयर एक्स्ट्रा मिल रहा है, ओबीसी को थ्री ईयर एक्स्ट्रा मिल रहा है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो इसमें एग्जामिनेशन पैटर्न विथ Syllabus हम कवर करेंगे। तो इसमें एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो इंजीनियर्स के लिए, बाकी सभी के लिए जो है इसमें जो एप्लीकेशन फ़ी जो है eight hundred twenty six rupees for अनुसूचित जाति और जनजाति जो उत्तर प्रदेश के हैं सिर्फ उनको, अन्य श्रेणी को ग्यारह सौ अस्सी रुपये पे करने पड़ेंगे। जो डिसेबल पर्सन हैं उनको एक सौ बीस रुपये पे करने पड़ेंगे। ऑनलाइन चालान के थ्रू, दोनों थ्रू जो है आप पे कर सकते हैं एप्लीकेशन फ़ी। सीबीटी पेपर होगा और ये paper throughout the UP होगा, यूपी के बाहर नहीं होगा। दिल्ली एनसीआर लाइक नोएडा में हो सकता है। दो घंटे का पेपर होगा ये।